सो गाइज आज हम लोग Samsung के एडवांस इंटेलिजेंस यानी कि एआई के फीचर के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही स्पेशल फीचर है। मान लो आपने एक वॉइस रिकॉर्डिंग करी और आपको या तो उसकी फुल ट्रांसक्रिप्शन चाहिए कि भैया वॉइस रिकॉर्डिंग में बोला क्या गया, आपको पढ़ना है, या आपको उसकी समरी चाहिए। एक बहुत बड़ी रिकॉर्डिंग है आपके पास वॉइस रिकॉर्डिंग में और आपको उसकी समरी चाहिए, उसमें शॉर्ट में बता दो भैया है क्या, और ये कैसा हो भैया विदाउट इंटरनेट भी काम करे। जी हाँ, Samsung ने ऐसा पॉसिबल कर दिया है। तो Samsung का एक और जो गैलेक्सी एआई का फीचर है आज हम जानने वाले हैं, जिसका नाम है वॉइस ट्रांसक्रिप्ट। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। एस ट्वेंटी थ्री स्मार्टफोन है, उसमें फीचर मिलेगा। तो कैसे यूज़ करना है, कैसे काम करता है, सब कुछ बताएंगे। वीडियो एंड तक जरूर देखना, मज़ा आने वाला है। वीडियो को यार लाइक एक बनता है, ऐसे कमाल कमाल के फीचर्स हम आपके ला रहे हैं। शेयर ज़रूर करना सभी के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ यहाँ पर आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम सेटिंग्स ओपन करेंगे।
Settings. Settings.
अब यहाँ पर आपको चलना है एडवांस इंटेलिजेंस में।
Words. Characters.
Speed थोड़ी सी कम करेंगे।
Accept. Speech rate. Sp- speech rate. Digit. Advanced features. Ad- one hand.
Advance features में चलेंगे।
Smart. Advanced intelligence.
सबसे पहले ऑप्शन है एडवांस इंटेलिजेंस पे क्लिक करेंगे।
Advanced.
यहाँ पर फ़ोन वगैरह वाले फीचर मैं आपको बता चुका हूँ, आगे स्वाइप करेंगे हम।
Interpreter. Sam's voice recorder. Transform recordings into text transcripts and summaries you can review and translate.
तो ये है काम का option,
Transcription as transcript assist.
transcript assist, voice recorder transcription. तो uh, इस पर हम देखते हैं क्या ऑप्शन है।
Use advanced intelligence to create text transcripts, summaries, and translations of your recordings.
Okay, advance intelligence का हम यूज़ कर सकते हैं ट्रांसक्रिप्शंस बनाने में, समरी बनाने में अपने वॉइस रिकॉर्डिंग्स की।
Check the terms and con- summaries.
Summaries पे जाके आप इसको, अगर आपके पास ऑफ है तो आप इसको ऑन कर सकते हो, हम क्लिक करेंगे
Sum sum on.
तो ऑन रखना है इसको, ऑफ मत करना, ठीक है। और ये ऑफलाइन भी काम करता है क्योंकि यहाँ पर लिखा है all data will be processed in your smartphone.
On. Automatically create summaries of recordings using advanced intelligence.
Okay, back करेंगे।
Trans language packs for transcription and translation, English, Hindi.
तो यहाँ से आप लैंग्वेजेस सिलेक्ट कर लेना, जो जो लैंग्वेजेस आप बोलते हो या जिस भी लैंग्वेज की रिकॉर्डिंग को आप ट्रांसक्रिप्ट करवाना चाहते हो या समराइज करवाना चाहते हो। तो यहाँ पर हमने इंग्लिश और हिंदी दोनों को भी सिलेक्ट करके रखा है।
More advanced intel collab, draw, selfie video, button.
okay, यहाँ पर अब ऑप्शंस खत्म होते हैं। अब हम यहाँ पर वॉइस रिकॉर्डर ओपन करेंगे और हमने एक रिकॉर्डिंग करके रखी थी जो कि हम पहले आपको सुनाएंगे, फिर हम आपको उसकी ट्रांसक्रिप्शन देंगे। वॉइस रिकॉर्डर ओपन करेंगे,
One UI home. App screen page 3 of 3. GPay.
Samsung folder पे चलते हैं।
Google, Google, Samsung, folder, add, phone, message, smart, voice record, voice recorder.
अब यहाँ पर हमारे सामने एक रिकॉर्डिंग है,
All, search, more, voice, play voice 00, pause voice
play करते हैं पहले।
Sound visualization.
005, button.
सो गाइज़ अभी हम लोग ये क्या बोल रहा है?
T Patel. Regret.
तो गाइज़ अभी हम लोग वॉइस रिकॉर्डर से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और इसी रिकॉर्डिंग को अभी हम समराइज भी करेंगे और इसकी ट्रांसक्रिप्शन भी लेंगे। तो देखते हैं किस तरह से ट्रांसक्राइब करता है। और अभी ये स्पीकर वन और स्पीकर टू को डिटेक्ट करता है। पीछे सब्जी वाले भैया भी आ गए, ये अदर स्पीकर है। अभी हम खुद ही स्पीकर टू भी बनते हैं और देखते हैं क्या होता है।
नमस्कार, मैं स्पीकर टू और मैं आपका स्वागत करता हूँ पारस जी।
दोस्तों फ़ोन गूंज रहा है मेरा।
तो कैसे हो आप?
नमस्कार राहुल जी, कैसे हो आप?
मैं बढ़िया पारस जी, और बताइए कैसे हैं?
बढ़िया राहुल जी, आप कैसे हैं?
बढ़िया, बताइए आप कैसे हैं?
बंद करिए जी, कैसे कैसे हैं भी ज़िंदगी बीत जाएगी दोस्तों। अब हम देखते हैं।
70. Play voice 005 button.
चलिए आगे भी थी दोस्तों, अभी नहीं सुनते हम। ये आपने मेन मैंने सुनाया इसलिए ताकि आपको बता सकें कि रिकॉर्डिंग में क्या है। चलिए अब इसको ट्रांसक्रिप्शन करते हैं अपन और देखते हैं कि क्या ये बता पाता है। इस पर आप क्लिक करेंगे वॉइस ज़ीरो फाइव पे,
Voice 005. Voice, voice, more options, button.
आगे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सीधे।
Record. Transcribe this recording to get a full text transcript and concise summary of it for easy review.
ठीक है जी, अब आप ट्रांसक्राइब पे क्लिक कर दो।
Transcribe button. Select language.
Hindi कर देते हैं हम, हमने हिंदी में बोला है,
English, Hindi. Select English, add, can, transcribe.
Transcribe करेंगे।
Voice rec- selected.
अभी यहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन होनी शुरू हो गई है।
Summer 21%. Transcribing voices to text.
Okay, इक्कीस परसेंट हो गई है और हो रही है पचास परसेंट हो गई और गलती से बैक हो गया दोस्तों मेरे से
50%. Navigate up. All. Navigate. All sub more. Summary. Speaker 1.
जी। अब यहाँ पर आपके सामने दो टैब आपको दिखाई देंगे।
Summer selected. Transcript of 1 of 2.
सबसे पहले ट्रांसक्रिप्टर, दूसरा है समरी टैब।
Summary tab 2 of 2.
अब यहाँ पर समरी टैब में हम बाद में जाएंगे। सबसे पहले जो ट्रांसक्रिप्टर टैब में आप देखिए कैसे दिखाई दे रहा है।
Speaker 1.
अब स्पीकर वन ये बोला, अब स्पीकर वन ने क्या क्या बोला ये बताएगा।
0 100. Sound visualization so है सो गाइस अभी क्या बोल रहा है तो हम लोग वॉइस कर रहे हैं इसकी ट्रांसक्शन लेंगे तो देखते हैं अभी ये स्पीकर एक करता ही सब्जियालिया स्पीकर। अभी हम खुद ही स्पीकर दो बनते हो देखते क्या होता। एडिट बॉक्स.
अब देखिए क्या देखते हैं क्या स्पीकर टू को डिटेक्ट किया।
Speaker two.
जी हाँ गाइज, यहाँ पर आप देख रहे हो इतना परफेक्ट नहीं है, इसमें कुछ एरर ज़रूर है आ, क्योंकि यार ये फ़ोन पर ही सब प्रोसेस कर रहा है, विदाउट इंटरनेट भी काम कर रहा है। और जितना आप स्पष्ट बोलोगे ना, मतलब मैंने तो स्पष्ट नहीं बोला, मैंने अपनी देसी भाषा में बोला। अगर कोई बुक रीड कर रहा है या कुछ भी कर रहा है तो स्पेशली उस, उस सिनेरियो में ये बहुत ही यूजफुल होगा। अब हमने तो इसमें सारा इकट्ठा इकट्ठा ही बोल दिया ना, तो इसलिए ये थोड़ा सा एरर्स दे रहा है। अभी आप देखते हैं स्पीकर टू क्या कह रहा है।
24 सेकंड्स. नमस्कार, मैं स्पीकर टू और मैं आपका स्वागत करता हूँ। पारस जी तो कैसे आओ। एडिट बॉक्स.
ये देखिए ठीक है, बहुत नाइन्टी फाइव परसेंट ठीक था ये ड्यूरेशन।
स्पीकर वन.
अब स्पीकर वन बोला, ठीक है, थर्टी सेकेंड्स पर नमस्ते राहुल जी,
30 सेकंड्स. नमस्कार राहुल जी कैसे आओ। एडिट बॉक्स.
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से सुना यार।
स्पीक 32. मैं बढ़िया जी और बताइए कैसे। एडिट बॉक्स.
ठीक है, कैसे हैं आप?
स्पीक 33 बढ़िया राहुल जी आप कैसे हैं? एडिट बॉक्स
ठीक है, मेरा भी बढ़िया राहुल जी, आप मतलब सुना आपने, बहुत बढ़िया ट्रांसक्रिप्शन कर रहा है कॉन्वर्सेशन की।
स्पीक 35 बढ़िया बताइए आप कैसे? स्पीक 30 से बंद करिए जी कैसे कैसी जिंदगी बीत जाएगी। दो स्पीक वन है edit box sound visualization swipe left और राइट विद साउंड
देखिए, काफ़ी हद तक सुना। ठीक है, यहाँ पर आपने सुना इसकी पूरी ट्रांसक्रिप्शन। अब हम समरी टैब पर क्लिक करेंगे। आ,
बढ़िया बस pause draw self pause stop O six twenty navigate voice translate search more record select summary summary tab two of two selected
तो हमने समरी टैब पर क्लिक कर दिया दोस्तों। बैकग्राउंड की आवाज़ों के लिए माफ़ी चाहेंगे, सुबह सुबह ए सब्जी वाले ए वाले आ रहे हैं दोस्तों। अभी हम देखते हैं क्या समरी हमको निकाल के देता है।
Keywords sound visualization recording summary.
यहाँ पर ना ये सबसे अच्छी बात है, आपको कीवर्ड्स निकाल कर देता है। मतलब अगर स्पेशली कोई बुक आप रीडिंग कर रहे हो ना, तो उसमें जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है वो आपको निकाल कर देगा। ए वाले निकाल कर देगा, सारी वीडियो खराब कर दी मेरी सब्जी वाले ने।
Keywords.
अब कीवर्ड्स फिर से बता रहा है, तो ये सारे कीवर्ड्स से इसमें हाईलाइट, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें खुद समझेगा और आपको एज ए कीवर्ड निकाल कर देगा।
Sound recording button.
बहुत बढ़िया।
Summary. Dash dash sound visualization edit box.
Summary पढ़ते हैं अपन, ये समरी बता रहा है आगे आगे।
साउंड स्पीकर वन और स्पीकर टू के बीच संवाद एडिट बॉक्स डिसेबल्ड.
बहुत बढ़िया। इसने बोला स्पीकर वन और स्पीकर टू के बीच संवाद हो रहा है, मतलब हम बातचीत कर रहे थे ना।
साउंड नोटिफिकेशंस बटन.
ठीक है, तो यही इसकी समरी है बस। और ये बहुत ही छोटी सी रिकॉर्डिंग थी, काफ़ी छोटा सा एग्जाम्पल था ये, बट अगर कोई बड़ी रिकॉर्डिंग है तो वो आप इसमें ट्रांसक्राइब करके देखना कितने मज़े से और कितनी बढ़िया तरीके से ट्रांसक्राइब करता है। बस इस रिकॉर्डिंग की समरी तो यही थी ना कि मेरे और राहुल के बीच वह बातचीत हो रही है। अब ये थोड़ी बताएगा क्या बातचीत हो रही है, वो तो आपने ट्रांसक्रिप्शन में पढ़ लिया है ना।
साउंड विजुअल zero total book add skip silent repeat button स्पीड replay fast collapse draw selfie pause button.
तो यही सब ऑप्शन आपको मिलते हैं, है ना। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा यार अच्छे से ये फीचर काम करता है और Samsung के सच में इस फीचर को यूज़ करके मज़ा आ गया यार। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना, अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और पेज से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन आपको इनबॉक्स में पूछ सकते हो। एआई से संबंधित taxation for blind foundation courses करा रहा है, जरूर जुड़ना। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Bye Bye.
Stop button.